Welcome to SSC maker. आज है 20 जनवरी 2021 और 20 जनवरी से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में मैं क्वेश्चन भी पूछूंगी जिसका आंसर आप लोग को कहाँ पर कमेंट बॉक्स में लिखना है। I hope सभी करेक्ट आंसर लिखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ याद दिला देती हूँ कि भाई जैसा कि आप सभी जानते हैं, SSC MAKER की पूरी टीम ने एक E-book को लॉन्च किया है जिसमें 1500 से ज़्यादा क्वेश्चन है। ठीक है, इसमें पूरा प्रीवियस ईयर का कंपाइलेशन है और जितने भी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है वो सारे इस पीडीएफ में, इस E-book में दिए हुए हैं, इसीलिए ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक है, इसमें साइंस के 20 सेट, जनरल अवेयरनेस के भी 20 सेट, जीएस वन लाइनर के इसमें 25 सेट और मैथ्स और रीजनिंग के 110 और 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट, साथ में मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन जो कि स्टेप बाय स्टेप सॉल्व किए हुए हैं, इसलिए आप लोग को समझने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसीलिए ये बहुत ज़्यादा आपके आगामी सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका प्राइस क्या है? इसका प्राइस है सिर्फ फोर्टी नाइन रुपीज़, बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल, बहुत ज़्यादा नॉमिनल इसका प्राइस है। इसको बाय करने के लिए आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया जाएगा, वहां से आप लोग इसको बाय कर सकते हैं बहुत ईजीली। चलिए देखते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। फर्स्ट क्वेश्चन की हम लोग अगर बात करें तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस ट्रस्ट का नया अध्यक्ष चुना गया? तो इसका करेक्ट आंसर है सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को विश्व प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर के ट्रस्ट का अध्यक्ष चुना गया। गृह मंत्री कौन? अमित शाह, उनको भी इस वो भी इस ट्रस्ट में शामिल हैं। और बता दें कि भाई पहले केशु भाई पटेल ट्रस्ट के अध्यक्ष थे। पीएम मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ छह लोग इसके ट्रस्टी अब होंगे। ठीक है, अगर हम लोग बात करें गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के दिवंगत नेता कौन? केशु भाई पटेल इस ट्रस्ट के अध्यक्ष थे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है ए। चलिए मूव करते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की साइड। लेकिन उससे पहले आज के वीडियो के लाइक के टारगेट की हम लोग अगर बात करें तो आज के वीडियो के लाइक का टारगेट क्या है? आज के वीडियो के लाइक का टारगेट है 1800 प्लस लाइक्स। I hope ये टारगेट सभी ज़्यादा से ज़्यादा अचीव करेंगे। ठीक है, और पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम के ग्रुप में मिल जाएगा, वहां से आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, किस देश की सरकार ने ईस्ट इंडिया कंपनी के शीर्ष अधिकारी कौन? रॉबर्ट क्लाइव के इंडियन सिल्वर दरबार के मॉडल के निर्यात पर रोक लगा दी? तो इसका करेक्ट आंसर है ब्रिटेन। ब्रिटेन इसका करेक्ट आंसर बन जाता है। अगर हम लोग यहाँ पर बात करें साथ में क्या कि भैया ब्रिटेन की सरकार, उसने ईस्ट इंडिया कंपनी के शीर्ष अधिकारी कौन है? रॉबर्ट क्लाइव, उनके इंडियन सिल्वर दरबार के मॉडल के निर्यात पर रोक लगा दी।
ठीक है, यह रोक अभी फिलहाल अस्थायी रूप से लगाई गई है। साथ में अगर हम लोग बात करें इस दरबार में गुलाब जल का फुहारा, फानदान और हुक्का भी है। ठीक है, इस दरबार की मौजूदा कीमत लगभग लगभग सात लाख तीस हजार पाउंड है, करीब सवा सात लाख, सवा सात करोड़ रुपए। ठीक है, और माना जाता है कि भाई ये मुगल कालीन दरबार की झांकी है, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन, मुगल से रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकता है और ईस्ट इंडिया कंपनी से को रिलेट होके भी हिस्ट्री बेस्ड क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में पूछने के चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। ठीक है, तो इसीलिए हिस्ट्री बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है हमारे सभी एग्जाम्स के लिए। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? ब्रिटेन। चलिए मूव करते हैं आज के थर्ड क्वेश्चन की साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग अगर बात करें तो फ्रांस के तेल ऊर्जा समूह टोटल ने अडानी एनर्जी में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदने हेतु 2.5 अरब डॉलर का समझौता किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ट्वेंटी परसेंट, बीस परसेंट, ट्वेंटी परसेंट इसका करेक्ट आंसर है। फ्रांस की लोकेशन आप यहाँ देख पा रहे हैं, ये है हमारा प्यारा भारत और ये है फ्रांस की लोकेशन। अगर हम लोग बात करें यहाँ पर फ्रांस के तेल एवं ऊर्जा कारोबार में लगे समूह टोटल ने भारत के अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड में भी 20 परसेंट की हिस्सेदारी खरीदने का निर्णय किया। ठीक है, अब इस खरीद के द्वारा टोटल ग्रुप भारत के रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में अपनी जगह बनाना चाहता है। साथ में अडानी ग्रीन एनर्जी अडानी समूह की कंपनी है और साथ में अडानी ग्रीन एनर्जी का बाजार पूंजीकरण लगभग लगभग एक लाख पैंतालीस हजार सतहत्तर करोड़ रुपए है। ठीक है, साथ में इस तरह बीस फीसदी हिस्सेदारी का यह सौदा करीब करीब उनतीस हजार करोड़ रुपए में किया जा सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर है बीस परसेंट। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। फोर्थ क्वेश्चन की हम लोग अगर बात करें तो भारत ने ईरान के चाबहार बंदरगाह को कितने हार्नर क्रेन की आपूर्ति करी? तो इसका करेक्ट आंसर है दो। जी हाँ, दो इसका करेक्ट आंसर है। अगर हम लोग बात करें भारत ने हाल फिलहाल में बताया कि भैया भारत ने ढाई करोड़ डॉलर से अधिक एक सौदे में ईरान के चाबहार बंदरगाह के दो मोबाइल हार्बर क्रेन उसकी आपूर्ति करी। अब इस कदम से बंदरगाह को बिना बाधा के माल चढ़ाने और उतारने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। ठीक है, इन क्रेनों से बंदरगाह पर माल के प्रबंधन के कार्य में भी तेजी आएगी और साथ के साथ भारत ने कोरोना संक्रमण की स्थिति में सुधार होते ही बंदरगाह के विकास का कार्य भी तेज कर दिया। तो इसका करेक्ट आंसर है दो। चलिए देखते हैं आज का अगला प्रश्न क्या कहता है। किस देश ने यूएई और बहरीन को प्रमुख रणनीतिक साझेदार करार दिया? तो इसका correct answer B, America. America इसका करेक्ट आंसर बन जाता है। अगर हम लोग बात करें यहाँ पर अमेरिका ने संयुक्त अरब अमीरात यूएई और साथ में बहरीन को प्रमुख रणनीतिक साझेदार का करार दिया है। ठीक है, इसकी घोषणा व्हाइट हाउस के द्वारा की गई। अब यह घोषणा ऐसे समय में हुई है जब देश के राष्ट्रपति कौन, डोनाल्ड ट्रंप और नवनिर्वाचित राष्ट्रपति कौन? जो बिडेन। उनके बीच सत्ता हस्तांतरण की प्रक्रिया चल रही है। क्योंकि ये टाइम बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, बहुत ज़्यादा क्रूशियल और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव सा है इस टाइम पर अमेरिका का, क्योंकि वहाँ पर शक्तियों का हस्तांतरण हो रहा है। अब एक तरफ, अब अगर हम लोग बात करें एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप की जो इतने वक्त से सत्ता में थे, उनके द्वारा मतलब पूरी की पूरी पावर, पूरी की पूरा पद, पूरी की पूरी पोस्ट ही ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। तो इस टाइप की बातें बातें चल रही हैं। तो इस बीच में <clears throat> इस केस के बीच में ये सारा मुद्दा हुआ है, तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिचुएशन बन जाती है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर है अमेरिका। साथ के साथ रणनीतिक भागीदारों का पद संयुक्त राज्य, बहरीन राज्य और संयुक्त अरब अमीरात के बीच मौजूदा साझेदारी को और ज़्यादा स्ट्रोंग करेगा। तो इसका करेक्ट आंसर है अमेरिका। चलिए देखते हैं आज का अगला प्रश्न क्या कहता है, किस राज्य ने वन स्कूल वन आईएएस योजना का उद्घाटन किया? तो इसका करेक्ट आंसर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, डी केरल इसका करेक्ट आंसर है। केरल के राज्यपाल राज्यपाल कौन? आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान ने वन स्कूल वन आईएएस योजना का उद्घाटन किया। इस वैदिक आ, इस आ, इस आ, मतलब इस जो ये योजना है, इस प्रोग्राम के तहत, मतलब इस प्रोग्राम के तहत केरल के राज्यपाल ने आरिफ मोहम्मद खान ने राज्य के दस हजार प्रतिभाशाली और आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों को मुफ्त में प्रशासनिक सेवा और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में कोचिंग देने की शुरुआत करी। क्योंकि बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा नंबर्स में, कितने नंबर्स में? दस हज़ार। तो दस हज़ार बहुत ज़्यादा नंबर होता है, ठीक है। केरल में ऐसे दस हज़ार जो मतलब जिनके अंदर पोटेंशियल है, ऐसे बच्चों को, ऐसे स्टूडेंट्स को, ऐसे एस्पिरेंट्स को फ्री में कोचिंग दी जाएगी, जो भाई वो अपनी तैयारी कर सकते हैं UPSC की। जैसे कि आप सभी जानते हैं, इसकी तैयारी में अगर हम लोग ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में भी जाते हैं या ऑनलाइन कोचिंग वगैरह भी लेते हैं, ठीक है, तो एक लाख रुपए कम से कम इसकी फ़ीस होती है। तो आर्थिक रूप से कमज़ोर अगर कोई बच्चा, कोई स्टूडेंट है तो वो इसको अफोर्ड नहीं कर सकता। केरल सरकार ने ये स्कीम चलाई है, कौन सी, क्या नाम है? वन स्कूल वन आईएएस। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन बन जाता है। इसका करेक्ट आंसर है केरल। केरल के बारे में आपको क्या लिखना है? एक गवर्नर का नाम तो मैं आपको बता चुकी हूँ, तो आपको क्या लिखना है? सीएम का नाम, कितने नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स हैं केरल में, ये नंबर लिखना है। और साथ में क्या लिखना है, केरल के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन आप लिख सकते हैं वो सारी इन्फॉर्मेशन लिख दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। सेवंथ क्वेश्चन की बात करें तो भारत और किस राज्य ने सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के उद्देश्य से एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो इसका करेक्ट आंसर है जापान।
जापान इसका करेक्ट आंसर बन जाता है। अगर हम लोग बात करें, भारत और जापान ने हाल फ़िलहाल में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के उद्देश्य से एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, भारत सरकार का दूरसंचार विभाग और जापान सरकार का संचार मंत्रालय 5G से जुड़ी प्रौद्योगिकियों, दूरसंचार सुरक्षा, आपदा प्रबंध और सार्वजनिक सुरक्षा आदि क्षेत्रों में आपसी सहयोग को बढ़ाएँगे। तो इसका करेक्ट आंसर है जापान। वैसे भी आप सभी जानते हैं कि भाई जैसा कि आप सभी को पता भी होना चाहिए, नहीं जानते तो मैं बता दूँ, जापान का हमारी कंट्री के साथ बहुत ज़्यादा अच्छा रिलेशनशिप है। ठीक है, तो इसीलिए जापान के साथ हमारी कंट्री बहुत अच्छे अच्छे, बहुत मतलब डिफेंस से रिलेटेड, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड इस टाइप के कॉन्ट्रैक्ट और एग्रीमेंट साइन करती रहती है। तो जापान बहुत मतलब फ्रेंडली कंट्री है हमारे लिए। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है जापान। चलिए देखते हैं आज का अगला प्रश्न। अमेरिका के ओपन स्काई संधि से अलग होने की घोषणा के बाद किस देश ने इस संधि से वापस होने की घोषणा कर ली? तो इसका करेक्ट आंसर है रूस, रशिया इसका करेक्ट आंसर है। अगर यहाँ पर हम लोग बात करें अमेरिका के ओपन स्काई संधि, ये थोड़ा इंटरनेशनल रिलेशंस टाइप के क्वेश्चन हो गए, तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी देखने को मिल जाते हैं आजकल के पैटर्न में। तो इस इसीलिए मैं ये सारे क्वेश्चंस भी अब कवर करने लगी हूँ थोड़े थोड़े, ठीक है। तो आईआर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकता है, इसलिए मैं इंपॉर्टेंट है तो मैं बता देती हूँ। अमेरिका ने हाल फिलहाल में ओपन स्काई संधि से अलग होने की घोषणा के बाद रूस ने भी इस संधि से वापस लेने की खुद को घोषणा कर दी, ठीक है। अमेरिका के तुरंत ही बात कर दी, इसलिए ये सुर्खियों में बन गया। अगर हम लोग बात करें रूस के अकॉर्डिंग उसने ये क्यों किया, उसके अकॉर्डिंग ये बताया जा रहा है कि भैया यह संधि जो है सदस्य देशों की सीमाओं में सैन्य गतिविधियों की जांच के लिए गैर हथियार वाले निगरानी विमानों की उड़ान की अनुमति देती है और साथ में इस संधि से अमेरिका की वापसी के कारण रूस के सामरिक हितों पर गंभीर खतरा उत्पन्न हो सकता है। तो भैया उसको अपनी सिक्योरिटी की बहुत ज़्यादा चिंता है, इस वजह से ये लिया है वापस अपना नाम। तो इसका करेक्ट आंसर है रूस। चलिए देखते हैं आज का अगला प्रश्न क्या कहता है। अगले प्रश्न की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के किस अध्यक्ष ने तत्काल प्रभाव से अपने पद से हटने हटने का इस्तीफा दे दिया? तो इसका करेक्ट आंसर है Dushyant Dave. Supreme court bar association के अध्यक्ष कौन? दुष्यंत दवे। इन्होंने तत्काल प्रभाव से अपने पद से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने बताया कि भैया वे बार एसोसिएशन के नेता के रूप में कार्य जारी कर रखने के रखने के अपने अधिकार का त्याग कर रहे हैं। साथ के साथ कार्यवाहक एस सी बी ए सचिव रोहित पांडे ने इस बात की पुष्टि की कि भैया वरिष्ठ अधिवक्ता के तत्काल प्रभाव से इस्तीफा दे दिया उन्होंने, ठीक है, मतलब पुष्टि भी की जा चुकी है और उन्होंने साथ में इस्तीफा भी दे दिया। तो इसका करेक्ट आंसर है दुष्यंत दवे। ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, इसलिए इनके बारे में जानना जरूरी है। अगर हम लोग बात करें कल के क्विक रिवीजन की, तो क्विक रिवीजन में हम लोग देखेंगे स्टैचू ऑफ यूनिटी केवड़िया कहाँ पर, गुजरात में स्थित है, ठीक है। Indian personality of the year पुरस्कार से विश्वजीत चैटर्जी को सम्मानित किया गया। दूरसंचार उपकरण और सेवा निर्यात संवर्धन परिषद के अध्यक्ष कौन, संदीप अग्रवाल, उनको नियुक्त किया गया। श्री उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा खान शास्त्रीय संगीत के लिए जाने जाते हैं। भारत के पीएम ने भारत रत्न एमजीआर को उनकी एक सौ चौथ, मतलब एक सौ चौथी, वन, वन जीरो फोर्थ जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित करी, ठीक है। अलपुझा में भारत का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय शुरू होगा, कहाँ पर है, केरल में है, मैंने बताया भी था। संयुक्त राष्ट्र के अकॉर्डिंग इंडिया के लोग दुनिया में सबसे अधिक संख्या में प्रवासी हैं। तो ये हमने देखा क्विक रिवीजन 19 जनवरी के वीडियो का। आई होप सबको वन लाइनर के फॉर्म में ये सब चीज़ें याद हो गई हों। अगर हम लोग बात करें कल के प्रश्न की, तो chief of army staff commendation से किसे सम्मानित किया गया, अमरेश कुमार चौधरी, सी इसका करेक्ट आंसर बन जाता है। अगर हम लोग बात करें आज के प्रश्न की, तो आज का प्रश्न क्या कहता है, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद ने किस देश के राजदूत, राजदूत को 2021 के लिए राष्ट्रपति चुना? तो ये चार ऑप्शन है, इनमें से एक ऑप्शन करेक्ट है। आई होप सभी करेक्ट आंसर लिखेंगे। और हाँ, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो के लाइक का टारगेट क्या है, 1800 प्लस लाइक्स। आई होप ये टारगेट सभी ज़्यादा से ज़्यादा अचीव करेंगे। और अगर आपने वीडियो को शेयर नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को शेयर कर दीजिए, जिससे सभी बच्चे वीडियो का लाभ उठा पाएँ। और अगर आप चैनल पर अभी तक नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वेट मत कीजिए, जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। उसके बगल में बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिए, जिससे सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पर मिलते जाएं। आज के लिए इतने। Thanks for watching this video. Have a good day, bye bye, take care.